दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे आचार्य चाणक्य द्वारा बताई गई कुछ ऐसी बातों के बारे में जो आपको किसी के पूछने पर भी नहीं बतानी चाहिए। दोस्तों, पहली बात में आचार्य कहते हैं कि कोई आपका करीबी या संबंधी ही क्यों ना हो, धन की हानि होने की बात किसी को नहीं बताना चाहिए, क्योंकि जिस व्यक्ति को धन की हानि हो जाती है, जिस व्यक्ति के पास धन नहीं होता, उस व्यक्ति के करीब कोई नहीं आना चाहता और नहीं आता है। इसीलिए धन की हानि होने के बाद किसी को शेयर ना करें। और दोस्तों, धन की हानि होने के साथ साथ धन के लाभ की बात भी किसी को नहीं बताएं, क्योंकि आप नहीं जानते कि सामने वाले के मन में कब लालच आ जाए और वह कब आपके साथ कुछ ऐसा कर दे जिससे आपको परेशानी उठानी पड़े। इसीलिए धन की हानि होने के साथ साथ धन के लाभ की बात भी किसी के साथ शेयर ना करें। दूसरी बात में आचार्य चाणक्य बताते हैं कि अपने परिवार वालों के चरित्र के बारे में किसी को नहीं बताना चाहिए। अपने परिवार वालों के चरित्र की बातें जितना हो सके गुप्त रखें, क्योंकि आज के समय में आप दूसरे व्यक्ति की बातों से पता नहीं लगा सकते कि वह अंदर से कैसा है, क्योंकि दिखने में तो सभी लोग अच्छे होते हैं और दिखावे में भी कोई पीछे नहीं है। इसीलिए अपने पत्नी, अपने परिवार के चरित्र की बातें किसी को नहीं बताएं। इन सब बातों को जितना हो सके गुप्त रखें। तीसरी बात में आचार्य बताते हैं कि अगर कहीं भी आपका अपमान हुआ हो तो यह बात किसी के साथ शेयर ना करें, क्योंकि लोग आपके सामने आपकी बातों को ऐसे सुनेंगे कि वह आपकी इंसल्ट से वाकई दुखी है, लेकिन पीठ पीछे वही लोग आपका मजाक उड़ाएंगे और ऐसी बातें बहुत जल्दी फैलती है। इसलिए अपने अपमान की बात किसी के साथ शेयर ना करें और आप भी जितना जल्दी हो सके इन बातों को भूल जाए, क्योंकि ये बातें आपको दुख के अलावा और कुछ नहीं दे सकती और आप इन बातों को गले लगाए रहेंगे तो दुखी ही रहेंगे। इसीलिए जितना जल्दी हो सके आप इन बातों को भूल जाए, इसी में आपकी भलाई है, बजाय इसके कि आप इन बातों को लोगों को बताते रहें। दोस्तों, I hope ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे और सब्सक्राइब कर दे हमारे चैनल को भी। आपका कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।